दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपना चैनल I N D Hindi tech में। दोस्तों upi third party app के बारे में आप लोग सुने ही होंगे, तो चलो आज हम इस video में बताएंगे आपको upi third party application के बारे में ही कि क्या होता है upi वाला थर्ड पार्टी एप्लीकेशन, और उसका लिस्ट भी हम आपको दिखाने वाले हैं। साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का बैंकिंग पार्टनर कौन सा है, कौन-कौन से बैंक जो है इसमें शामिल है। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा क्योंकि बहुत ही ज़रूरी चीज़ है दोस्तों, क्योंकि आप जो है किसी भी upi एप्लीकेशन से मनी ट्रांसफ़र करने लगते हैं तो उसके बारे में जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि अगर आप जिस एप्लीकेशन से upi मनी ट्रांसफ़र करते हैं वहां पर कोई दिक्कत होता है और वह upi एप्लीकेशन जो है आपको सपोर्ट नहीं करता है या फिर कोई मदद नहीं करता है, तो आप उसका कंप्लेन कैसे कर सकते हो और कैसे आप जो है इसके ऊपर लेवल से आप जो है कंप्लेन दर्ज करके अपना समाधान प्राप्त कर सकते हो। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर सीखते जाइएगा कि कैसे कैसे हम आपको दिखा रहे हैं, ताकि अगला बार से आप जो है खुद से ये कर सके। यहाँ पर npci आपको सर्च करना है। सर्च करने के बाद सबसे ऊपर वेबसाइट नजर आएगा N P C I dot O R G dot in. तो इस वेबसाइट पर आपको आ जाना रहेगा। आने के बाद ना यहाँ पर मनी ट्रांसफ़र से रिलेटेड जितने भी सर्विसेज है वो आपको यहाँ पर सारा नज़र आ जाएगा। जैसे देख सकते हैं upi, I M P S हो गया, उसके बाद यहाँ पर ए ई पी एस हो गया, ये सभी सर्विसेज आपको यहाँ पर नज़र आ जाएंगे। तो यहाँ पर बैंकिंग पार्टनर वगैरह आपको नज़र आ रहे हैं कि upi में कितना है, उसके बाद यहाँ पर स्टार नाइन नाइन हैश में कितना है, जो कि ये ऑफलाइन होते हैं। तो आप लोग यहाँ पर देख ही पा रहे हो, आप यहाँ से जानकारी भी ले पाओगे काफ़ी आसानी से। एरो पर क्लिक करके आप यहाँ से जानकारी भी ले पाओगे। लेकिन अगर इसके बारे में कोई भी डिटेल पूर्वक आपको वीडियो चाहिए तो आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट जरूर करिएगा, इसके बारे में हम डिटेल में वीडियो बना देंगे। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा upi लाइव मेंबर्स, ठीक है ना। तो यहाँ पर upi लाइव मेंबर्स पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर कौन-कौन से बैंकों को upi की सर्विस दिया गया है वो नज़र आ जाएंगे। एयरटेल पेमेंट बैंक हो गया, एक्सिस बैंक हो गया, मतलब जितने सारे बैंक है, चाहे वो पेमेंट बैंक रहे या फिर स्मॉल फाइनेंस बैंक रहे या फिर नॉर्मल रहे, चाहे प्राइवेट बैंक रहो या फिर पब्लिक सेक्टर बैंक रहे, उससे कोई मतलब नहीं है। यहाँ पर सारे बैंक का लिस्ट आपको नज़र आ जाएंगे जिस बैंक को upi सर्विस दिया गया है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ग्रामीण बैंक भी सम्मिलित होते हैं, आप इस लिस्ट में से देख सकते हैं। टोटल के टोटल दो सौ सात बैंक है दोस्तों। और जो बैंक होता है ना उसका अपना अगर upi एप्लीकेशन है तो वह थर्ड पार्टी एप्लीकेशन नहीं होता है, क्योंकि बैंकों का थर्ड पार्टी एप्लीकेशन नहीं होता है। जो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन होता है ना उसका खुद का कोई बैंक नहीं रहता है, वो दूसरे बैंक का सहारा लिए रहते हैं, मतलब कोई भी बैंक का सहारा वो लेकर अपना एप्लीकेशन चलाती हैं। तो यहाँ पर आपको जो है थर्ड पार्टी ऐप्स का नज़र आएगा ऑप्शंस, तो आप यहाँ पर क्लिक करिएगा।
क्लिक करने के बाद थर्ड पार्टी एप्लीकेशन आपको यहाँ पर सारा नज़र आ जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं। अमेजॉन हो गया, cred हो गया, एंजल ब्रोकिंग हो गया, google pay हो गया, phonepe हो गया, ये सारा आपको नज़र आ जाएगा। तो देखो दोस्तों, यहाँ पर थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का तो नाम नज़र आ रहा है। अब इन एप्लीकेशन को कौन सा बैंक जो है सपोर्ट कर रहा है, पार्टनर में कौन सा बैंक है वो बगल में भी दिखाया गया है, और इसका upi हैंडल क्या है वो भी दिखाया गया है। देखिए जो भी यहाँ पर नया नया अपडेट होगा ना, इसके साथ स्टार लगाकर नया अपडेट कर दिया जाता है, वो भी आगे की वीडियो में बताऊंगा। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले Amazon pay के बारे में यहाँ पर बताया गया है। इसका बैंकिंग पार्टनर एक्सिस बैंक है और इसका जो upi हैंडल है वो एट the rate A P L है। उसी प्रकार से cred का एक्सिस बैंक, उसी प्रकार से आप यहां पर देख सकते हैं google pay का चार बैंक है, जो कि एक्सिस बैंक हो गया, H D F C bank हो गया, आई सी आई सी आई बैंक हो गया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हो गया, और इन सभी का upi हैंडल आप देख सकते हैं। यहाँ पर जो है okay Axis, okay H D F C bank, okay I C I C I, okay S B I. तो देखिए यहाँ पर जो है आप लोग सोचोगे कि इस एप्लीकेशन को सिर्फ एक बैंक मिला, google pay को चार बैंक कैसे मिला, तो ये डिपेंड रहता है एप्लीकेशन पर। जो कंपनी है ना, जैसे google pay है, तो इनका अपना मन, ये जितने बैंक के साथ पार्टनरशिप करे इनका अपना मन, ठीक है ना। और बैंकों का अगर मन होगा कि हम इस एप्लीकेशन के साथ पार्टनरशिप करेंगे तब ये राजी होंगे और उसके बाद दोनों का पार्टनरशिप होगा। तो google pay जो है चार बैंकों के साथ पार्टनरशिप करके रखी है, जो कि स्टार्टिंग से ही आप लोगों को पता होगा। उसके बाद एम आई पे, एम आई पे के बारे में देख सकते हैं, आई सी आई सी आई बैंक है और इसका upi हैंडल है माई आई सी आई सी आई। Mobikwik का है एच डी एफ सी बैंक, इसका है आई क्विक, जो कि यहाँ पर upi हैंडल जो है ये एप्लीकेशन निर्धारित करती है और बैंक निर्धारित करती है, ठीक है ना। ये चीज़ भी आप ध्यान में रखिएगा। मुद्रा पे जो कि आप देख सकते हैं यस बैंक है इसका, जिसका upi हैंडल है at the rate Yes bank. PhonePe का देख सकते हैं, पहले यस बैंक था लेकिन अभी जो है आई सी आई सी आई बैंक और एक्सिस बैंक के साथ भी पार्टनरशिप हुआ है इनका। तो यहाँ पर यस बैंक पर पहले upi हैंडल था Y B L, I C I C I bank पर आई बी एल हो गया और एक्सिस बैंक पर ए एक्स एल हो गया। तो इनका तीन पार्टनर है जो कि आप देख सकते हैं। ट्रू कॉलर भी देख सकते हैं। उसके बाद व्हाट्सएप की बारी आती है, जो कि लेटेस्ट में यहाँ पर जो है व्हाट्सएप पेमेंट फीचर्स लाई है। तो व्हाट्सएप की बारी आती है तो व्हाट्सएप पर भी चार बैंक आपको नजर आएंगे, I C I C I bank, Axis bank, H D F C bank और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। बिल्कुल google pay की तरह देख सकते हैं, google pay की तरह जो google pay का पार्टनर है सेम वही व्हाट्सएप का पार्टनर है यहाँ पर बैंक। और इसका भी upi हैंडल आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से upi हैंडल यहाँ पर रखी गई है। अब यहाँ पर दोस्तों बता दूं आपको कि मानकर चलो कि आप google pay से मनी ट्रांसफ़र करती हैं या फिर कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन जैसे Amazon pay से ही करती हैं, और अगर आपका पेमेंट फेल हो जाता है या फिर कोई समस्या हो जाती है, आप Amazon pay को कंप्लेन करती हैं, वहाँ पर Amazon pay आपका मदद नहीं करता है, पैसा वगैरह नहीं मिलता है या फिर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है, तो आप जो है इनके पार्टनर बैंक को कंप्लेन कर सकते हो। अब ऐसा मत समझिएगा कि ये पार्टनर बैंक जो है वो बोलेगा कि नहीं आप Amazon pay से जो है ट्रांजेक्शन्स किए हैं तो Amazon pay से ही समझिए, हमारा इसमें कोई लेना देना नहीं है। तो होता है दोस्तों कभी-कभी ऐसा कि आप पार्टनर बैंक को कांटेक्ट करोगे तो वो सबसे पहले बोलेगा कि आप जो है एप्लीकेशन से संपर्क करिए। तो आप उनको बताइएगा कि हम एप्लीकेशन से संपर्क किए हैं, वो जो है रिजोल्यूशन प्रदान नहीं कर रहे हैं या फिर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है, आप इनका पार्टनर है तो मैं आपको ये कंप्लेन दर्ज करा रहा हूँ। तो ये हंड्रेड परसेंट कंप्लेन दर्ज करेंगे, क्योंकि पार्टनर बैंक का रिस्पॉन्सिबिलिटी भी उतना ही रहता है जितना third party app का रहता है, ठीक है ना। तो अगर इन लोगों से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है ना, मतलब थर्ड पार्टी एप्लीकेशन से, तो आप पार्टनर बैंक को कंप्लेन दे सकते हो और ये जो है हंड्रेड परसेंट आपका शिकायत जो है एक्सेप्ट करेंगे और उसके बाद ये उस पर काम भी करेंगे। अगर इन दोनों से नहीं हो रहा है तब लास्ट में आरबीआई है, आरबीआई को आप कंप्लेन कर सकते हैं। अगर इस पर डिटेल में वीडियो चाहिए तो आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट करके हमें ज़रूर सूचित कीजिएगा, डिटेल में हम वीडियो बना देंगे। अब यहाँ पर लिमिट की भी बात आती है दोस्तों, तो लिमिट के बारे में अगर इस video में बताएं तो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, इसलिए आप लोग क्या करना कि लिमिट के बारे में जानना चाहते हो तो वीडियो के नीचे कमेंट करना, ताकि मुझे पता हो सके कि कितने लोग जो है लिमिट के बारे में जानने को इच्छा रखते हैं। तो लिमिट के बारे में मैं एक डिटेल में वीडियो बना दूंगा कि पर डे की क्या लिमिट है, पर मंथ की क्या लिमिट है इन सभी एप्लीकेशन पर, इन सभी बैंकों पर। तो आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट जरूर करिएगा। तो इस video में दोस्तों फिलहाल इतना ही। उम्मीद करेंगे कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा और इसमें जो भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन नया से जुड़ेंगे ना, यहाँ पर ऐड कर दिया जाएगा, जैसे व्हाट्सएप को ऐड किया गया या फिर कोई पार्टनर बैंक इनके साथ जुड़ेगा तो ये भी ऐड कर दिया जाएगा। इसलिए मैंने आपको बता दिया कि कैसे कैसे आपको चेक करना है। तो होता है ना कि हम लोग कोई कोई एप्लीकेशन में अकाउंट बनाते हैं और upi से मनी ट्रांसफ़र करने लगते हैं, तो उसके बारे में जानकारी भी होना अब ज़रूरी हो गया है, क्योंकि सभी कोई डिजिटल ट्रांजैक्शंस करते हैं और काफ़ी ज़्यादा ट्रांजैक्शंस फंसते भी है, तो इन सभी में आपको ये काम देगा। आप लोग जानोगे इनके पार्टनर बैंक के बारे में, इनके बारे में, तभी तो आप आगे कंप्लेन बढ़ा सकते हो ना। तो इस video में पूरे डिटेल के साथ तो बता ही दिया है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और इस video को अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं फिर एक नए video में। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करके शेयर कीजिए। धन्यवाद।